अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल अंडा दम बिरयानी की रेसिपी शेयर करूंगी, वो भी बहुत ही इजी एंड सिंपल वे में। इसको बनाना बहुत ही आसान है इस रेसिपी को और खाने में बहुत ही ज़्यादा ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे कि जो बिरयानी के चावल हैं वो आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे, बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा एंड तक, और रेसिपी पसंद आए तो हमेशा की तरह वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस मज़ेदार सी एग दम बिरयानी को। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है तीन कप बासमती राइस। तो लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस है, इसको हम यहाँ पर एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसको कम से कम दो से तीन पानी से अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे और इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो कर रख देंगे। भिगोने से चावल थोड़े से मॉइस्ट बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट भी बनते हैं और आपको बहुत ज़्यादा देर इसको पकाना भी नहीं पड़ता है, बहुत ही जल्दी से ये क्विकली पककर तैयार हो जाते हैं। आधे घंटे से ज़्यादा आपने चावल को नहीं भिगोना है, वरना फिर पकाते टाइम ये टूटने लगेंगे। अब एक वैसल लेंगे, इसमें ढाई से तीन लीटर पानी बॉयल होने के लिए रख देंगे। कुछ होल स्पाइसेस इसमें ऐड करेंगे। तो खड़े मसाले में एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक तेज़ पत्ता ऐड करेंगे, तीन से चार लौंग ऐड करेंगे, दो से तीन हरी इलायची ऐड करेंगे, एक दालचीनी की लकड़ी ऐड करेंगे, साथ में आठ से दस काली मिर्ची इसमें ऐड करेंगे। अब एक टेबल स्पून इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल ऐड करने से फ्लेवर इसका इन्हांस हो जाता है और चावल आपके मॉइस्ट बनते हैं। तो इसके साथ यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो नमक आपने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है। जब आप थोड़ा सा चुभता हुआ नमक होना चाहिए, जब आप नमक पानी में चेक करें तो पानी आपको नमकीन लगना चाहिए। तो एक टेबल स्पून भरकर मैंने यहाँ पर इसमें ऐड कर दिया है नमक। और अब यहाँ पर हम इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे कुछ कतरे। तो आधा नींबू यहाँ पर मैंने लिया था, इसको छलनी से इस तरीके से छान कर डालेंगे ताकि इसके जो बीज वगैरह हैं वो इसमें ना जाने पाए। और नींबू का रस ऐड करने से क्या होता है, चावल आपके बिल्कुल वाइट बनेंगे और खिले खिले बनते हैं ऑयल और नींबू ऐड करने से। अब यहाँ पर इसमें हम चावल डाल देंगे। तो चावल यहाँ पर अगर वेट से देखें तो ये पाँच सौ ग्राम चावल हैं यहाँ पर जो हमने इस्तेमाल किए हैं तीन कप। और अब यहाँ पर हम इसको अच्छी तरीके से बॉयल होने देंगे। अब हमें सिर्फ इसको पाँच से सात मिनट के लिए कुक करना है, जब तक यहाँ पर जो चावल है नाइन्टी परसेंट तक कुक नहीं हो जाते। तो ये नाइन्टी परसेंट कुक हो गए हैं, अब इसे छान कर अलग रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने लिया है छः से सात अंडे। अब अंडों में हम सबसे पहले यहाँ पर चुटकी भर नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर अंडे बॉयल करने की एक ट्रिक आपको बता दूं, जब आप अंडे बॉयल करें तो पानी में थोड़ा सा नमक ऐड कर दें तो ये ईजिली इसका जो छिलका है वो उतर जाता है। और यहाँ पर मैंने एक चुटकी इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है, साथ में एक चुटकी ही हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। बस अब यहाँ पर इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से बोल को इस तरीके से स्टर करेंगे तो यहाँ पर ये सारे जो मसाले हैं ये अंडे पे अच्छी तरीके से इवनली कोट हो जाएंगे। अब यहाँ पर एक और ट्रिक मैं आपको बता दूं, अगर आप इसको अंडे को ऐसे ही फ्राई करेंगे तो तेल में जाते ही चटकने लगते हैं, फट जाते हैं, तो ये आपके छींटे भी फेस पर ला सकते हैं। तो इसलिए आप या किसी फोर्क से या फिर किसी नाइफ से इस तरीके से अंडों को गोद लें। इस तरीके से करने से क्या होता है कि अंडे जब आप तेल में डालेंगे तो ये ईजिली फ्राई भी हो जाएंगे और ये चटकते भी नहीं हैं।
तो बहुत ही यूज़फुल टिप है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अब यहाँ पर एक वेसल लिया है मैंने कढ़ाई, और इसमें हम यहाँ पर एक पाव कप ऐड कर देंगे ऑयल। तो तो ये one fourth cup olive oil है। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, तीन मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे, इसको मैंने इस तरीके से बारीक स्लाइसेस में कट किया है। इसको यहाँ पर हम ऑयल में फ्राई करेंगे। अब प्याज का हमें यहाँ पर बिरिस्टा बनाकर तैयार करना है। तो बिरिस्टा तली हुई प्याज को कहते हैं। तो प्याज को हमें जब तक फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाए। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से इसको लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे ताकि सारी जो प्याज है इवनली अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर की फ्राई हो जाए। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और इसको लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पर भी नहीं करेंगे वरना फिर बहुत जल्दी जल जाएगी प्याज, और बहुत ज़्यादा धीमी आंच पर भी इसको फ्राई मत करिएगा वरना फिर आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इसको पका लीजिएगा। तो जब एक अच्छा गोल्डन कलर आ जाएगा तब हमने यहाँ पर प्याज को निकाल लेना है। तो इस तरीके से प्याज का बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। बस इतना ही गोल्डन ब्राउन कलर हमें चाहिए था। अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर रखेंगे ताकि प्याज जलने ना पाए, और या फिर आप गैस की फ्लेम को बंद भी कर सकते हैं इस पॉइंट पे। तो इस तरीके से सारी प्याज को हम यहाँ पर निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसको फैला देंगे अच्छे से। तो यहाँ पर अच्छे से दबा कर निचोड़ कर निकालिएगा ताकि बिल्कुल भी ऑयल इसमें ना आने पाए। तो यहाँ पर इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे फैलाकर, और इसका यूज़ हम बाद में करेंगे, जब तक यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस फॉलो कर लेते हैं। तो अब इसी सेम ऑयल में हमने क्या करना है, जो अंडे हमने यहाँ पर मसाले लगा कर रखे थे उन्हें यहाँ पर हमने फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने जो अंडे मसाला लगा कर रखे थे वो इसमें हम ऐड कर देंगे, और इसी के साथ में आप इस पॉइंट पर चाहें तो इसमें आलू ऐड कर सकते हैं। तो तो मैंने तीन स्मॉल साइज़ के आलू लिए थे जिन्हें मैंने छील कर उसके बाद मैंने उसमें चाकू से गोद कर रख लिया था, और अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने चाकू से इसको गोद कर साइड में रख दिया था। अब यहाँ पर हम इसको इसमें ऐड कर देंगे और इसके साथ में ही इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों साइड से इनको अच्छे से फ्राई करना है, एक अच्छा गोल्डन कलर आ जाना चाहिए जब तक हम यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को फ्राई करेंगे। तो अंडों को यहाँ पर हमने चाकू से गोद लिया था जिसकी वजह से बिल्कुल भी इसमें छींटे नहीं आती हैं और ना ही ये बिल्कुल चटकते हैं। तो यहाँ पर पहले से ही क्रैक इसमें हल्के हल्के होते हैं जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी फटते नहीं है तेल में जाने के बाद। तो बहुत ही ईजी कुकिंग हो जाती है आपकी इस तरीके से। तो इस ट्रिक को ज़रूर से फॉलो करिएगा। तो गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे और दोनों साइड से अच्छा गोल्डन कलर आ जाने तक इसको फ्राई करेंगे। तो ये स्टेप ऑप्शनल है, अगर आपको फ्राई किया हुआ अंडा नहीं पसंद है तो फिर आप इसको बिना फ्राई किए हुए और बिना मैरिनेट किए हुए भी डायरेक्टली यखनी में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अंडे और आलू अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब इसी सेम ऑयल में हम यहाँ पर कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो एक तो यहाँ पर लौंग, इलायची, तेज़पत्ता और दालचीनी की लकड़ी को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से इसको सौटे कर लेंगे। जब ये सारे मसाले अच्छे से क्रैकल हो जाएंगे उसके बाद यहाँ पर हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। तो दो टेबल स्पून भरकर हम यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक लहसुन अदरक का कच्चापन ना निकल जाए। इसी के साथ में यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे तीन से चार हरी मिर्चें। तो यहाँ पर ये इसमें मैंने चीरा लगा दिया था, इस तरीके से इसको ऐड कर देंगे। तो ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है, अगर आपको बहुत ज़्यादा तीखा रखना है बिरयानी को, अगर आपको ज़्यादा तेज़ पसंद है तो फिर आप इसको चॉप करके या फिर कूट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो सारे मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं ऑयल में। अब यहाँ पर हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो वन टीस्पून यहाँ पर मैंने रेड चिली पाउडर ऐड किया है, हाफ टी स्पून turmeric powder यानी कि हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर टी स्पून यहाँ पर हम इसमें garam masala पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच, अगर आपको थोड़ी चटपटी बिरयानी पसंद है तो फिर आप इस पॉइंट पर एक चम्मच भरकर इसमें चाट मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर वन टीस्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दिया है और हाफ टी स्पून यानी कि आधा छोटा चम्मच हम इसमें जीरे का पाउडर ऐड करेंगे। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से भून लेंगे और ध्यान रखिएगा इस पॉइंट पर गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमे पर रखिएगा, वरना फिर ये मसाले सूखे वाले जल सकते हैं। तो अब यहाँ पर एक बड़े साइज़ के टमाटर को मिक्सर जार में डालकर ब्लेंड कर लेंगे और उसका पेस्ट यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी इस तरीके से जब आप बिरयानी बनाएंगे। और साथ ही में हम यहाँ पर इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो नमक हम लोगों ने यहाँ पर पानी में भी ऐड किया है, तो हिसाब से आपने इसमें ऐड करना है। तो वन टीस्पून मैं यहाँ पर इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक यहाँ पर जो टमाटर है इसका जो पानी है सारा इवेपोरेट ना हो जाए। अगर इस रेसिपी को आप ट्राई करिएगा तो फिर इसकी जो पिक्चर है ना मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर से शेयर करिएगा। तो यहाँ पर सारा मसाला अच्छी तरीके से भुन गया है, ऑयल सरफेस पर आ चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे जो प्याज हमने फ्राई करके रखी थी, तो तीन चौथाई हिस्सा यहाँ पर हम ऐड कर देंगे क्रश करके, बाकी एक चौथाई हिस्सा हम गार्निशिंग के लिए रोक लेंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसको ब्लेंड करके भी डाल सकते हैं, मिक्सर में पीस के भी, या फिर इस तरीके से हाथों से क्रश करके भी इसको ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे मसाले के साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल सरफेस पर आ चुका है, बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर मसाला जो ना भुन चुका है। इस तरह से इस बिरयानी को बनाना बहुत ही आसान है और बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आपको घर पर मिलने वाला है। बिगनर्स और बैचलर्स भी इसको बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। तो यहाँ पर इस मसाला अच्छे से भुन गया, तेल सरफेस पर आ चुका है। अब जो अंडे और आलू हमने फ्राई करके रखे थे उन्हें यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे ताकि जितना भी मसाला है वो आलू और अंडे पर अच्छी तरीके से कोट हो जाए और इसका जो फ्लेवर है वो अच्छे से रिलीज़ हो जाए। तो यहाँ पर आधे मिनट के लिए इसको अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि इसकी एक ग्रेवी सी फॉर्म हो जाए। ग्रेवी हमें इसकी बनाना है थोड़ी सी ताकि मसालेदार हमारी जो बिरयानी बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर इसको अच्छे से मिलाने के बाद मैंने इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड किया है। तो ब्लेंडर जार में मैंने प्यूरी बनाई थी टमाटर की, उसी को मैंने यहाँ पर खंगाल कर वही पानी यहाँ पर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो एक चौथाई कप के बराबर मैंने यहाँ पर इसमें पानी ऐड किया है। इसे अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको कुक होने देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून दही। तो तो दो बड़े चम्मच भरकर मैं यहाँ पर फ्रेश योगर्ट ऐड कर रही हूँ। तो ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन दही डालने से थोड़ा सा मसाला ज़्यादा हो जाता है, तो मसालेदार बिरयानी मुझे पसंद है इसलिए मैंने यहाँ पर इसमें दही ऐड कर दिया है। अब इसे फ़ौरन से चला देंगे ताकि दही फटने ना पाए और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर रखेंगे। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से चलाते हुए लगातार इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब यहाँ पर हम इसको कवर करके पकाएंगे। तो यहाँ पर इसकी लिड लगा देंगे और तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको कुक होने देंगे। तो जब इसकी ग्रेवी सी बन जाएगी उसके बाद यहाँ पर हम बाकी का प्रोसेस फॉलो करेंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं, हमारी जो ग्रेवी है बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो गई है, ऑयल सरफेस पर आ गया है सारा, तो सारा तेल यहाँ पर ऊपर आ चुका है। बहुत ही अच्छी सी हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है अंडे की। तो यहाँ पर यखनी बनकर तैयार है और जो जो चावल हमने बॉयल करके रखे थे उसे यहाँ पर मैंने एक लेयर लगा दिया है वेसल में। और उसके बाद यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना और इसी के साथ ही तला हुआ प्याज इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने अंडे की ग्रेवी बनाकर तैयार की थी उसे।
तो यहाँ पर सारी ग्रेवी की एक लेयर लगा देंगे हम इस तरीके से। तो आप चाहें तो उसी पैन या वेसल में बना सकते हैं जिसमें आपने ग्रेवी बनाकर तैयार की है। ऊपर से आप उसमें बॉईल किए हुए चावल डाल दें और उसको ऊपर से गार्निश कर दें। तो इस तरीके से भी आप दम कर सकते हैं या फिर इस तरीके से डबल लेयर चावलों की लगाकर बीच में यखनी की लेयर लगाकर इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा मसालेदार और यमी सी हमारी बिरयानी बनकर तैयार होगी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा सा थिक ग्रेवी हमारी बनकर तैयार हुई थी ज़्यादा एक सा मसाले के साथ। तो यहाँ पर ये सारा का सारा मसाला हम इसमें बीच वाली लेयर में इसको लगा देंगे और ऊपर से हम इसके ऊपर एक और चावल की लेयर लगाएंगे। तो आधे चावल मैंने यहाँ पर नीचे लगा दिए थे और बीच में मैंने यखनी लगा दी है और एक चावल की लेयर हम जो बाकी के आधे बचे हुए हैं इसके ऊपर डाल देंगे। तो चावलों को नब्बे परसेंट कुक करने के बाद मैंने छलनी में छान कर उसको अलग रख दिया था और उसके बाद यहाँ पर ये दूसरी वाली लेयर भी हम इसके ऊपर लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट खिले खिले से चावल हमारे बनकर तैयार हुए हैं। तो चावलों को आपने ओवर कुक नहीं करना है और ना ही कच्चा रखना है। नब्बे परसेंट तक आपके चावल कुक होने चाहिए। उसके ऊपर से तली हुई प्याज लगा देंगे। तो ये वही प्याज है जो हमने स्टार्टिंग में बिरिस्ता बनाकर तल करके प्याज को रखा था, वही प्याज मैंने यहाँ पर इसमें ऐड की है। तो एक चौथाई कप मैंने यहाँ पर रोक ली थी। और यहाँ पर अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना इसमें ऐड कर देंगे। इससे बहुत ही डिफरेंट और यूनिक सा फ्लेवर आता है बिरयानी का, बिल्कुल hyderabadi biryani की तरह इसका टेस्ट लगता है। और अब यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे कलर। तो यहाँ पर मैंने एक पिंच कलर को थोड़े से केवड़ा वाटर में मैंने यहाँ पर घोल कर रख लिया था, इसको थोड़ा थोड़ा सा चारों तरफ डाल देंगे। और इसी के साथ में यहाँ पर हम इसमें वन टेबल स्पून देसी घी ऐड करेंगे, या फिर आपके पास अगर देसी घी ना हो तो आप इसकी जगह पर ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। तो कलर ऑप्शनल है, अगर आप कलर नहीं लाइक करते हैं तो आप इसके बगैर भी इसको बना सकते हैं। और इसके अलावा आप चाहें तो केसर वाला दूध ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ देसी घी में काजू बादाम किशमिश भी फ्राई करके इसमें ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम इसको दम पे लगाएंगे। तो तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम को रखेंगे। जब थोड़ा सा वैसल गर्म हो जाएगा उसके बाद बिल्कुल लो पे कर देंगे फ्लेम को और इसके बाद इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा चावलों का पानी ऐड कर रही हूँ, जिसमें हमने चावल बॉयल किए थे वो पानी मैं इसमें यहाँ पर थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। इससे चावल नीचे से चिपकेंगे नहीं। तो यहाँ पर अब इसके ऊपर एक भारी वैसल रख देंगे ताकि अच्छे से दम हो जाए। तो तीन से चार मिनट के लिए आपने मीडियम फ्लेम पर रखना है, आठ से दस मिनट के लिए इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर रखना है और दस मिनट के लिए आपने इसको ऐसे ही छोड़ देना है ताकि जो चावल है बिल्कुल अच्छे से प्रॉपरली कुक हो जाए। उसके बाद आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा खिले खिले और कितने ज़बरदस्त से हमारे चावल बनकर तैयार हुए हैं। कहीं पर कलर है, कहीं पर मसाले का पोर्शन है और कहीं पर इस तरीके से वाइट चावल है। तो इस तरीके से जब टेक्सचर आता है मिक्सिंग कंबाइनिंग वाला तो बहुत ही ज़्यादा ही टेम्पटिंग लगती है और देखने में जितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही, खाने में उससे कहीं ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होती है। और नीचे से बिल्कुल भी जली नहीं है बिरयानी और एक एक दाना जो चावल का बिल्कुल खिला खिला बना है। इस तरीके का जो टेक्सचर होता है बिरयानी का बिल्कुल परफेक्ट होता है। एक एक चावल का दाना खिला हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पर आप इसको दही रायते के साथ, बूंदी रायते के साथ या फिर कचूमर के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा माउथ वाटरिंग रेसिपी है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा।
वैसे तो ये बिरयानी ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मसालेदार और चटपटी लगती है। आप बिना रायते के भी इसको सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़े की लगती है, लेकिन रायते के साथ इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप जिस किसी को भी इसे सर्व करेंगे वो इतना ज़्यादा पसंद करेगा इसको कि आपकी तारीफ़ें करते नहीं थकेगा। बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग और डिलीशियस ये रेसिपी है। एक बार इस रेसिपी को इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में अपना कीमती फीडबैक ज़रूर से दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं कचूमर सैलेड के साथ। तो बहुत ही ज़्यादा ये मस्त लग रही थी जब इसके साथ मैंने इसको सर्व किया है, बहुत ही मज़े की ये बनकर तैयार हुई थी, हर किसी को बहुत पसंद आई। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, चटपटी और मसालेदार सी ये बनकर तैयार हुई थी। मुझे इसी तरीके से मसालेदार वाली बिरयानी पसंद है कुछ, और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग रेसिपी नहीं है। तो एक बार इस तरीके से ट्राई करिए और अगर आपको पसंद आए तो फीडबैक दीजिए। तो मिलते हैं ऐसी किसी नई मज़ेदार सी ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, खाइए पीजिए मज़े करिए। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।